Next question. Question says, when a proton is released from rest uh, in a room, it starts with an initial acceleration of a naught towards west. When it is projected towards north uh, with speed v naught, it moves with an initial acceleration of 3a naught towards west. सवाल ये है electric and magnetic field in the rooms are, और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। नाउ लॉरेंस फोर्स का आसान सवाल है, तो सबसे पहले तो सिचुएशन देखते हैं। सिचुएशन ये है कि मान लीजिए ये आपकी ईस्ट, ये आपका north और यहाँ पे आपका वेस्ट और ये साउथ, ये आपकी डायरेक्शन है। और जब हमने अपने चार्ज को रिलीज़ किया रेस्ट से, it starts with an acceleration of a naught towards west. तो जब हमने उस, इस रूम में रेस्ट से इसको इलेक्ट्रो आपके प्रोटॉन को रिलीज़ किया है तो वो इस डायरेक्शन में ए नॉट एक्सेलरेशन से मूव किया है, ये रेस्ट के केस में। दूसरे वाले केस में हमने जब इसको प्रोजेक्ट किया है towards north with a speed V naught, हमने सेकंड केस में, ये आपका फर्स्ट केस है, सेकंड केस में जब हमने इसे इस डायरेक्शन में, ये आपका प्रोटॉन है, इसको वी नॉट वेलोसिटी दी, so it starts moving towards, जब हमने इसको V naught, it is projected towards north with velocity, it moves with an acceleration of three naught towards west. तो उस केस में ये वाला पार्टिकल आपका वेस्ट डायरेक्शन में मूव किया थ्री ए नॉट से। सवाल ये है कि अपना हमसे पूछा गया है, हमें बताना है कि इसका इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड इस कमरे में किस डायरेक्शन में है। लॉरेंस फोर्स के हिसाब से अपने को पता है कि लॉरेंस फोर्स एफ नेट, उसको हम लिखते हैं Q E plus Q V cross B, alright. अब इस केस में जब हमने इसको रेस्ट से रिलीज किया है, उस केस में ये वाला फोर्स तो आपका जीरो होएगा, पहले वाले केस में ये वाला फोर्स हमारा जीरो होएगा बिकॉज आपकी इनिशियल वेलोसिटी जीरो है। तो इस केस से हम ये कह सकते हैं क्योंकि उसका इधर ए एक्सेलेरेशन इस तरफ है तो उसका जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होएगा, क्योंकि आपकी इसका नेट फोर्स जो है वो आपका क्यू ई होएगा, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोस्टैटिक इलेक्ट्रिक फील्ड की वजह से यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा, और उसकी क्योंकि डायरेक्शन ए नॉट आपकी वेस्ट की तरफ है तो इस वजह से हम कह सकते हैं आपका जो फोर्स है ये होएगा M A naught is equal to Q E, which implies आपकी electric field M A naught divided by Q ये होएगी, उसकी डायरेक्शन होएगी वेस्ट या फिर माइनस आई कैप इस डायरेक्शन में लिख सकते हैं। सो ये वाली आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू हो जाएगी। सो, सिर्फ इस बेसिस पे हम देखें तो हमारा ऑप्शन नंबर सी या डी में से कोई एक राइट आंसर होना चाहिए। नाउ जब हमने इसको रिलीज़ किया सेकंड केस में, जब हमने इसे इनिशियल वेलोसिटी दी है तो आपका ये वाला फोर्स भी यहाँ पे एप्लीकेबल हो जाएगा बिकॉज आपकी वी नॉट वेलोसिटी आ गई। अब इस वी नॉट वेलोसिटी को हमने क्योंकि इस डायरेक्शन में दिया है, तो अगर आपकी वी नॉट वेलोसिटी इस डायरेक्शन में और नेट फोर्स आपका इस डायरेक्शन में है, तो अगर हम इसको पाम रूल से देखें तो आपका नेट फोर्स इस डायरेक्शन में, पाम रूल ये कहता है पहला वेक्टर इस तरफ, दूसरा वेक्टर आपके उंगलियों की तरफ, तो हथेली की डायरेक्शन, पाम की डायरेक्शन आपको बताएगी नेट फोर्स की डायरेक्शन क्या है। तो पहला वेक्टर इधर है और नेट फोर्स इधर है, तो आपकी मैग्नेटिक फील्ड इनसाइड होएगी। आपकी मैग्नेटिक फील्ड जो होएगी उस केस में हमारी जो मैग्नेटिक फील्ड आ गई वो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन बी की जो डायरेक्शन होएगी वो होएगी इनसाइड। ऑलराइट, अब इस केस में अगर हम इस कमरे को नॉर्थ वेस्ट ईस्ट साउथ इस कमरे को अपने को प्लेन माने तो आपकी मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन हो गई इनसाइड, या फिर उसको आप डाउन भी कह सकते हैं। इस सवाल में ये अगर आपका नॉर्थ वेस्ट ईस्ट साउथ है, डाउन यहाँ पे नॉर्थ या साउथ नहीं होएगा। नॉर्थ अगेन यहाँ पे कई लोग इस बात पे कंफ्यूज हो जाते हैं, नॉर्थ आपका ऊपर और साउथ आपका डाउन नहीं है। अगर आपको राजस्थान से मान लीजिए दिल्ली जाना है तो आप ऊपर नहीं जाएंगे, आप नॉर्थ इस डायरेक्शन में जाएंगे। ऑलराइट, सो उस केस में जो मैग्नेटिक फील्ड है उसकी डायरेक्शन आपकी डाउन आ गई। So option number D looks like the right answer. एक बार इसको चेक और कर लेते हैं। सो ये जो आपकी जो वैल्यू है, आपकी इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स की जो वैल्यू आ गई, क्यू ई जो है वो इसको क्यू से मल्टीप्लाई करके एम ए नॉट आपकी इसकी वैल्यू है। क्योंकि इसका एक्सेलेरेशन यहाँ पे थ्री ए नॉट है तो हम यहाँ लिख सकते हैं three A naught multiplied by M will be equal to M A naught plus यहाँ पे आपका मैग्नेटिक फोर्स आ जाएगा और उसकी वैल्यू हम जो मैग्नेटिक फोर्स जो है आपका उसको हम लिख सकते हैं या मैग्नेटिक उसकी वैल्यू लिख सकते हैं। This will be equal to three A naught minus M A naught, three M A minus M A naught यानी कि टू एम ए नॉट, ये आपकी मैग्नेटिक फोर्स की वैल्यू हो जाएगी। So based on this divided by इसको हम क्यू वी से डिवाइड कर दें। सो डिवाइडेड बाय आपको क्यू वी से वी नॉट से डिवाइड करके ये आपकी मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू आ गई। सो बेस्ड ऑन दिस हम कह सकते हैं कि आपका option number D would be the right answer.